तो हेलो एवरीवन, आज के वीडियो में मैंने ये जो पत्तियाँ लाई हैं उनका और मैं कैसे डिकम्पोजिशन कर सकता हूँ उसके बारे में हम जानेंगे इस वीडियो में। तो इस बार मैंने काफ़ी सारी पत्तियाँ लाई हैं और प्रॉब्लम ये हुआ है कि मेरे पास जो इसके पहले जो पॉलीथीन मैंने लाई थी वो ख़त्म हो चुकी हैं और मैंने एक सस्ता सा जुगाड़ उसके लिए बनाया है अभी। वो जो पॉलीथीन थी वो काफ़ी महँगी आती हैं और उसमें जो पत्तियाँ हैं वो भी थोड़ी कम स्टोर होती है, मतलब कंप्रेस करके अगर मैं रखूँ तो जस्ट लाइक मैं दिखाना चाहूँगा। ये है वो पॉलीथीन जो मैंने कई सारे दो दो तीन वीडियो में शो किया है कि मैंने पत्तियों का खाद कैसे बनाया है। इन ड्रम्स में भी है। अभी मेरे पास ड्रम्स नहीं है तो मैं इस तरह की पॉलीथीन लाया हूँ। हालाँकि इन पॉलीथीन की प्रॉब्लम यही है कि इनमें ज़्यादा पत्तियाँ स्टोर नहीं होती कंपेयर टू इन ड्रम्स में मैंने जितनी पत्तियाँ डाली हैं। मतलब इन, इस ड्रम में जितनी पत्तियाँ हैं वो इन तीनों बोरियाँ मिला से, मैंने मिला के भी ज़्यादा पत्तियाँ इसमें मैंने कंप्रेस की हैं। अगर मैं एक रिज़ल्ट दिखाना चाहूँगा, एक महीने पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी और एक में uria और एक में मैंने गुड़ और जो छाछ होता है वो डाला था। तो ये है उसका एक महीने का अपडेट, जहाँ पे अगर आप साइज़ की बात करो तो जिसमें मैंने uria डाला था वो जल्दी डिकम्पोज हो रहा है, कंप्रेस हो रहा है, और जहाँ पे मैंने सिर्फ गुड़ और छाछ डाला था वो थोड़ा स्लोली डिकम्पोज होते जा रहा है। आप देख सकते हैं अभी भी ये पत्तियाँ उसी कलर में है एज इट इज़. इस, इसमें पानी भी है, मैंने जो एक महीने पहले पानी डाला था वो अभी भी है। अगर आप को दिखाना चाहूँ तो आप देख सकते हैं ये पानी है, इसमें भी पानी है, पर इसका कलर देखिए ये डार्क हो चुकी है। अगर ज़रा सा मैं अंदर का दिखाना चाहूँ, ये देखिए कुछ कुछ पत्तियाँ अभी डार्क हो रही हैं और ये जल्दी ब्रेकआउट हो ज-, अ, मतलब ब्रेक आउट हो जाती हैं कंपेयर टू इन पत्तियों से एज इट इज़ है तो। हालाँकि एक ही महीना हुआ है बट आप रिजल्ट देखिए।
आपको लग रहा होगा कि ये छोटा है तो इसमें कम पत्तियाँ होगी, इसमें ज़्यादा, ऐसा नहीं है। मैंने उल्टा यहाँ पे ज़्यादा पत्तियाँ डाली थी और इसमें कम डाली थी। अगर मैं दिखाना चाहूँ तो ये मैंने और एक पॉलीथीन में ऐसी ही पत्तियाँ भर के रखी हैं, एक कंपैरिजन दिखाने के लिए। इसमें मैंने सिर्फ प्लेन वाटर डाला है और ये तीनों एक फ्रेम में, जिसमें एक में नाइट्रोजन, एक में छाछ और गुड़ और एक में simple प्लेन वाटर। ऐसे ही मैंने वो जो पत्तियाँ लाई हैं उनको भी मैं डिकम्पोज करूँगा। और मैंने मार्केट में देख, मतलब मार्केट यानी कबाड़ी में देखा था, मुझे ऐसे ड्रम्स मिले नहीं, तो इसके लिए मैंने, अगर इसको मुझे डिकम्पोज करना है तो ये जो पॉलीथीन आप देख रहे हैं ये मैंने लाई है। ये हार्डवेयर शॉप वाले के पास जो पॉलीथीन्स अवेलेबल होती है, जो किलो के भाव से मिलती हैं, उसका एक साइड जो होता है उसको मैंने जो पॉलीथीन के दो साइड हैं उसका मुंह उसे पिघला कर उसे बंद किया है। अगर मैं दिखाना चाहूँ, इसका एक साइड से जो मुंह है ये देखिए, ये टोटली बंद है और दूसरे साइड से इसको मैंने ओपन रखा है। तो इसमें वो सारा का सारा जो पत्तियां हैं अभी और जो भी वेस्ट है वो इसमें डालूंगा। तो मैंने ये इस पॉलीथीन में अभी इसकी जो भी पत्तियां थी वो इसमें स्टोर की है। आप देख सकते हैं इसमें साइज़ कितना ज़्यादा है, इसका बड़ा है। इसमें मैं काफ़ी सारी पत्तियां स्टोर करके रख सकता हूँ। और ये मुझे उन पॉलीथीन से जो मैंने इसके पहले दिखाई उससे सस्ता पड़ा है। इसमें मैं बहुत सारी पत्तियां डाल सकता हूँ। अगर मैं इसकी ऊंचाई की बात करूँ, काफ़ी सारा इसमें कंटेनर्स, मतलब ये जो पत्तियां हैं इस पॉलीथीन में स्टोर हो सकता है।
तो मैंने सारी की सारी पत्तियाँ झाड़ झोड़ के इसमें डाल दी हैं क्लीनली। अब मैं इसको एज अ एक्सपेरिमेंट के लिए धूप में ही रखूँगा, जैसे वहाँ उस साइड में।
और इसमें पानी डालते रहूँगा और जो मुझे वेस्ट डिकम्पोज़र मार्केट से मिलता है वो भी डालूँगा, गुड़ भी डालूँगा और जो छाछ होती है, दही होती है वो भी, और जो हमारे घर का किचन वेस्ट है या आप कुछ भी ऐसे, जैसे मैंने polythene बनाई है, अगर मैं इसका आप साइज़ देखिए काफ़ी बड़ी है और आपको मार्केट में इस तरह की पॉलीथीन्स काफ़ी महंगी आती हैं, शायद मिलेंगी भी नहीं। अगर आप बनाना चाहें तो घर पे इस, इस तरह से जो इसका एंड पॉइंट है, आप इसको अगर दिखाना चाहो तो इस तरह से जलाकर गैस पे बंद कर सकते हैं। और ऊपर वाला, ऊपर वाला भी मैंने बहुत सारा एरिया ऐसे बंद रखा है और थोड़ा सा ही जो पोर्शन है उसको ओपन रखा है, जहाँ पे मैंने polythene अभी मतलब ये बांधा है उतना ही एरिया, और दोनों साइड से मुंह को इसको क्लोज़ किया है। इसमें और जितना मुझे पत्तियाँ मिलती है।
जिन जिन महिलाओं से मैं ये पत्तियाँ लाता हूँ, तो इसमें ऐसे स्टोर करके रखूँगा। और ये इस तरह से आप भी अगर किसी जंगल में जा रहे हो या आपके पास इस तरह की कोई पत्तियाँ हो या घर से कुछ कोई पेड़ हो उसकी पत्तियाँ गिरती हों, उस इस तरह के बैग्स में आप उसे स्टोर करके रखें ताकि आपको लॉन्ग टर्म में इसका फ़ायदा हो, क्योंकि आपके पास स्टोर करने के लिए बैग्स अवेलेबल नहीं होती, फिर आप इसे फेंक देते हैं। तो इससे जो अभी ये है, शायद आप ऐसा ना करें और क्लीनली आप एक जगह इसे स्टोर कर पाएंगे। तो होप सो आपको समझ में आ गया होगा कि इस तरह से भी हम इसे स्टोर कर सकते हैं। मैं इसके और एक अपडेट देना चाहूँगा। जैसे आप इसमें अभी पत्तियाँ डाल रहे हो तो पानी ज़रूर डालते रहिए बीच-बीच में। इससे क्या होगा, ये जो पत्तियाँ हैं वो नरम पड़ जाएंगी और जल्दी डिकम्पोज हो जाती हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much for watching my video.